हेलो दोस्तों, आज है पाँच फरवरी 2024 और हम BankNifty के कल का एनालिसिस करेंगे। मतलब छः फरवरी को BankNifty कैसे रहने वाला है, इसको हम CPR central pivot range indicator के मदद से एनालिसिस करेंगे और कल किस तरह से मार्केट BankNifty हो सकता है उसको प्रेडिक्ट करेंगे। तो देख सकते हैं कि आज जो है सीपीआर काफ़ी ज़्यादा वाइड था। जब भी वाइड रहता है सीपीआर तो मार्केट क्या है साइडवेज रहता है और एग्जैक्टली जो है आज BankNifty वाइड सीपीआर की वजह से साइडवेज साइडवेज मोमेंटम में रहा, ठीक है। इसके बाद हम अगर BankNifty का कल का सीपीआर देखते हैं, हम सीपीआर के सेटिंग में जाते हैं और यहाँ कल का सीपीआर ऑन करते हैं तो ये जो ब्लू वाला लाइन है ये कल का सीपीआर, इसको हम ड्रॉ कर लेते हैं। ये जो लाइन है ये कल का सीपीआर है BankNifty का, बहुत ही नैरो सीपीआर है और ये आर वन है कल का और ये एस वन है, ठीक है। अभी देखते हैं, देखिए ये आज का सीपीआर था और ये जो बीच वाला लाइन आप येलो वाला दिख रहा है ये कल का सीपीआर है जो कि बहुत ही ज़्यादा नैरो है। देखो सीपीआर का एनालिसिस के हिसाब से अगर आपने सीपीआर अच्छे से पढ़ा है और स्टडी किया है तो सीपीआर आपको क्या बताता है, जो वाइट सीपीआर, जिस दिन वाइट सीपीआर रहता है तो मार्केट साइडवेज रहता है और नैरो जिस दिन सीपीआर बहुत ही ज़्यादा नैरो रहता है तो उस दिन मार्केट क्या है ट्रेंडिंग रहता है, अप ट्रेंड रहेगा या डाउन ट्रेंड रहेगा, जो भी रहेगा, लेकिन मार्केट क्या रहता है ट्रेंडिंग रहता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कल का जो सीपीआर है वो बहुत ही ज़्यादा नैरो है। ये जो ब्राइट वाला लाइन दिख रहा है आपको बीच में, यही टुमारो सीपीआर है और जो कि बहुत ही ज़्यादा नैरो है, ठीक है। दूसरा, आज के सीपीआर से कल का सीपीआर काफ़ी नीचे बना है, इसको बोलते हैं ओवरलैपिंग, इसको बोलते हैं लोअर वैल्यू सीपीआर, जो कि डिसेंडिंग सीपीआर है। मतलब आज के सीपीआर से कल का सीपीआर नीचे बना है और डिसेंडिंग साइड में, नीचे के साइड में बना है। और तीसरा पॉइंट ये है कि मार्केट जो है आज का जो मार्केट क्लोजिंग है वो सीपीआर के नीचे है और इसने कल का भी सीपीआर के नीचे क्लोजिंग दिया है, ठीक है। तो अभी जो इम्पोर्टेंट बात है वो क्या है, हम अभी इसको डिस्कस करते हैं कि कल क्या हो सकता है। सबसे पहले हम कल का जो सीपीआर उसको ड्राइंग कर लेते हैं।
ये सीपीआर है, ये कल का आर वन है और ये कल का एस वन है, ठीक है। ये हो गया कल का सीपीआर। अभी हम इसमें इंडिकेटर में कल का सीपीआर को हाइड कर देते हैं। अभी देखिए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, इसको अच्छे से ध्यान से सुनिए। मार्केट ने आज बहुत ही रेंज बाउंड रहा और एक रेंज में फंसा रहा और ये इसका मार्केट का रेंज है, ठीक है। ये कल का सीपीआर है। अगर मार्केट कल ये जो लेवल है, आपका जो लेवल दिख रहा है ना, ये forty five thousand six twenty four जो कल का एस वन होने वाला है, और ये लेवल हो गया और ऊपर की साइड में आपका forty six thousand forty three. तो आज का रेंज काफ़ी नेरो था, तो इस रेंज को मार्केट आसानी से कल गैप डाउन या गैप अप देके तोड़ सकता है। तो वैसे सीपीआर के एनालिसिस के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो आपका जो है सीपीआर के एनालिसिस के हिसाब से अगर आप देखते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या पता चलता है कि सीपीआर बहुत ज़्यादा नैरो है और मार्केट ट्रेंडिंग हो सकता है। और फिलहाल जो मार्केट का अगर आप ट्रेंड देखेंगे तो मार्केट एक डाउन ट्रेंड में है और ये अपना जो है देख सकते हैं आप यहाँ पर लोअर लो बनाता आ रहा है और लोअर हाइज बनाता आ रहा है, ठीक है। लोअर लो बनाता आ रहा है और लोअर हाइज बनाता आ रहा है ये इस तरह से लोअर लो बनाता हुआ मार्केट नीचे आ रहा है, जो कि एक डाउन ट्रेंड है। और सीपीआर के एनालिसिस के हिसाब से मार्केट ने आज के सीपीआर के नीचे क्लोजिंग दिया है, कल के सीपीआर से भी नीचे क्लोजिंग दिया है और आज का सीपीआर कल के सीपीआर, जो कल का सीपीआर है वो आज के सीपीआर के नीचे बना है, जो कि डिसेंडिंग सीपीआर है। ये तीनों ही इंडिकेट कर रहे हैं कि मार्केट जो है डाउन ट्रेंड हो सकता है कल। तो हमारा कल का स्ट्रेटेजी क्या रहेगा? हमारा कल का स्ट्रेटेजी ये रहेगा कि मार्केट ये जो लेवल है forty five thousand six hundred ten, इसके नीचे अगर क्लोजिंग दे देता है मार्केट, इस लेवल के नीचे क्लोजिंग मार्केट कल गैप डाउन ओपन होता है और 15 मिनट का कैंडल यहाँ से जो है रिजेक्शन ले लेता है। यहाँ जैसे कोई वीक पैटर्न बना, मान लीजिए कोई वीक वीक पैटर्न बनाना, वीक रिवर्सल पैटर्न बना, जैसे कि अभी हम ड्रॉ करके बता रहे हैं आपको, एक मिनट, यहाँ पर ये इस वाले लेवल, ये लेवल जो है यहाँ पर मान लीजिए कल मार्केट गैप डाउन ओपन होता है और हमें कैंडल जो फर्स्ट फिफ्टीन मिनट कैंडल है उसको देखना है। अगर इस टाइप का कोई रिवर्सल पैटर्न बनाता है, जैसे कि वीक रिवर्सल लिया, जैसे शूटिंग स्टार या फिर इन्वर्टेड हैमर, है ना, इस तरह से इन्वर्टेड हैंगिंग मैन, इस तरह से कोई भी वीक रिजेक्शन का कैंडल बना फर्स्ट फिफ्टीन मिनट में और सेकंड फिफ्टीन मिनट का कैंडल उस लो को तोड़ देता है, तो हमें डाउन साइड में एक काफ़ी अच्छा रैली कल BankNifty में दिख सकता है। फिलहाल जो CPR है उसके मुताबिक कल जो है मार्केट डाउन ट्रेंड में जा सकता है। दोस्तों मैं फिर से बोलना चाहूँ, it's a probability according to CPR analysis, central pivot range analysis. तो ये एक सिर्फ प्रोबेबिलिटी है, ये सर्टनिटी नहीं है, ऐसा हो सकता है। तो हमें फर्स्ट कैंडल को पहले तो ये गैप डाउन इस रेंज के बाहर ओपन होना पड़ेगा, मार्केट को गैप डाउन ओपन होना पड़ेगा और फर्स्ट कैंडल यहाँ एस वन के आसपास रिजेक्शन लेना पड़ेगा इसको ना। और कल का जो एस वन है वो आज का डे लो भी है और कल का जो आर वन है वो आज का डे हाई भी है, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। तो हम देखेंगे कि अगर फर्स्ट फिफ्टीन मिनट कैंडल जो मैंने लेवल बताया है, जो फर्स्ट फिफ्टीन मिनट कैंडल जो लेवल मैंने बताया ना फोर्टी फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, इसके नीचे अगर ओपन होता है गैप डाउन और इसके नीचे सस्टेन हो जाता है पहला फिफ्टीन मिनट कैंडल, तो हम जो है डाउन साइड में एक बहुत ही अच्छा डाउन ट्रेंड कल BankNifty में देख सकते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो को अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और कमेंट में ज़रूर बताइए। Thank you.